पर भी आपसे जानना चाहूँगा। पर ये जो कोरोना की बात है, एक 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 बार जरा मार्केट के व्यू से भी आपके क्या अंडरस्टैंडिंग है सर, क्योंकि जिस तरह का एक्शन मार्केट में अब आ सकता है कोरोना की चिंताएँ लेकर, ऑफकोर्स पिछले साल जैसा नहीं होगा ये तो आप लगातार बता ही रहे हैं सर, बट जो चिंता है वो क्या मार्केट में थोड़ा रोटेशन दिखा सकती है?
हंड्रेड परसेंट दीपा, रोटेशन से ज़्यादा ये कि नीचे की रिस्क खोलती है और वो रिस्क ये है कि जब तक आप कोरोना के मामले इस तरह से बढ़ते हुए देखते हैं तब तक आपके लिए बाकी सारी चीज़ें बैकफुट पर चली जाती है, चाहे वो सरकार हो, चाहे आम आदमी हो, चाहे बिजनेसमैन हो। अल्टीमेटली इस वक्त सबके लिए ज़्यादा अहम ये हो जाता है कि आप किस तरह से अपने आप को कोरोना से बचाएँ और किस तरह से ज़िंदगी की लड़ाई लड़ें, बिजनेस की लड़ाई बाद में लड़ सकते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से पूरा फोकस मेडिकल सर्विसेज पे सरकार का है, किस तरह से फॉर एग्जाम्पल अगर ऑक्सीजन की कमी है तो बेहतर ये कि इंडस्ट्री को ऑक्सीजन जाने के बजाय ऑक्सीजन पूरी मेडिकल फैसिलिटीज़ में जाए, जो ज़्यादा ज़रूरी भी है। अब ये ज़रूरत के हिसाब से सही है, लेकिन अल्टीमेटली आप बिजनेस के लिहाज से देखेंगे तो इस तरह का माहौल वाकई में बिजनेस की जो ग्रोथ फिर से ट्रैक पर आ रही थी उसको रोकेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है और ये होना भी नहीं चाहिए। तो ऐसी सिचुएशन में बैंक्स, एनबीएफसी और साथ ही ऐसे बिजनेसेस जो कोरोना से प्रभावित होने वाले हैं उनके लिए फिर से मुश्किल भरा समय आने वाला है। अब आप जानते हैं कि mall, gym, school, cinema hall ये सब बहुत जल्दी वापस नहीं खुलेंगे, लंबा वक्त लग सकता है। आपको ये पता है कि बैंकिंग इसी तरह का माहौल रहा तो बिजनेसेस जो धीमे पड़ते हुए दिखेंगे, कई बिजनेसेस कम होंगे, बंद होंगे, ऑफिसेज वैसे लगभग सब जगह बंद हैं, तो उसका असर आपको इकोनॉमिक ग्रोथ पर दिखेगा, उसका असर आपको दूसरे दूसरे बिजनेसेस पर होता हुआ दिखेगा। फर्क पिछली बार और इस बार यही है दीप की पिछली बार पूरी तरह से देश भर में लॉकडाउन था, सब कुछ बिल्कुल बंद था, बेहद स्ट्रिक्ट मामले थे। इस बार थोड़ा सा ये कह सकते हैं कि हर सरकार अपने अपने हिसाब से स्ट्रिक्टनेस रख रही है, लेकिन वो वाली बात नहीं है जो पिछले साल थी। इस बार थोड़े से सरकार की तरफ से भी एक्शन थोड़े यूँ कह सकते हैं कि आप अपना देखिए, अगर आपको लगता है बहुत ज़रूरी है तो जाइए। बहुत ज़्यादा सरकार और पुलिस की तरफ से वो रोकने वाली या उस तरह की सिचुएशन नहीं है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इसमें कोई डाउट नहीं कि अगर दो दो ढाई ढाई तीन तीन लाख मामले रोज आने हैं और अगर पाँच सात दस दिन भी ये रहते हैं तब आपके लिए इकोनॉमिक रिकवरी पर बहुत बड़ा धक्का लगने वाला है, ये मुश्किल होने वाली है। तो बहुत क्लियर है कि जब तक कोरोना का मामला थोड़ा सा काबू में नहीं आता तब तक बाजार के लिए बहुत तेजी से ऊपर बढ़ पाना या टिके रह पाना मुश्किल होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, पहली चीज। दूसरी चीज ये कि फिर ऐसी सिचुएशन में पोर्टफोलियो में रीबैलेंसिंग होती हुई दिखेगी और रीबैलेंसिंग में अगर बैंक्स, एनबीएफसी और इससे जुड़े हुए दूसरे सेक्टर्स जो है वहां पर आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा। तीसरी चीज जो होगी, जिन्हें जिन कंपनियों को कोरोना से सीधे सीधे फायदा होता है उन कंपनियों में आप थोड़ी सी तेजी या फिर उसे आप एक तरह से सेफ मानकर चल सकते हैं।